गुड मॉर्निंग स्टूडेंट विद्यार्थियों, आज हम हिंदी के प्रमुख कवि नरेश मेहता, इनकी पंपासर प्रस्तुत कविता जो एक खंडकाव्य शबरी से उद्धृत है, ली गई है। कविता में कवि ने बताया है कि राम भक्त शबरी ने पंपासर नामक झील की प्रसिद्धि सुन रखी थी। पंपासर पहुंचकर उन्होंने देखा वह अनेक बड़े बड़े ऋषि मुनियों के आश्रम थे, जहाँ यज्ञ होते रहते थे, वेद पाठ होता था। आश्रम में होने वाले ऋषि कलापों, प्राकृतिक सौंदर्य का कवि ने विस्तृत एवं मनोरम वर्णन किया है। तो विद्यार्थियों, कविता की शुरुआत करने से पहले कविता के बारे में हम कुछ जानकारी लेते हैं, कविता का परिचय करते हैं। तो विद्यार्थियों, दूसरा सप्तक के प्रमुख कवि के रूप में कवि नरेश मेहता जी, ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता नरेश मेहता जी उन शीर्षस्थ रचनाकारों में से एक है जो भारतीयता की अपनी गहरी दृष्टि के लिए जाने जाते हैं। आपकी भाषा संस्कृत निष्ठ खड़ी बोली है, जिसमें विषयानुकूल भावपूर्ण प्रवाह है। नरेश मेहता जी की प्रमुख कृतियाँ कितना अकेला आकाश, यह यात्रा संस्मरण है। चेत्या अरण्या, आखिर समुद्र से तात्पर्य, उत्सवा, वन पाखी सुनो, प्रवाद पर्व, यह कविता संग्रह है। उत्तर कथा दो भागों में है यह उत्तर कथा। डूबते मस्तूल दो एकांत, यह उपन्यास है। शबरी संशय की एक रात, यह खंडकाव्य है। आदि रचनाएं इनकी है। इस पद्य संबंधी कवि कहते हैं, प्रस्तुत पद्यांश शबरी खंडकाव्य से लिया गया है। यहाँ पर कवि नरेश मेहता जी ने पंपा सरोवर के पास मुनियों के आश्रम, बटुकजन की क्रियाकलाप, वहाँ के पशु पक्षी, प्रकृति सौंदर्य आदि का बड़ा ही मनोरम वर्णन किया है। तो विद्यार्थियों, इस तासिका में हम यहाँ रुकते हैं, ब्रेक लेते हैं, रेस्ट करते हैं। अगली तासिका को हम कविता की शुरुआत करते हैं अध्ययन के लिए। ओके, आप भी रेस्ट लो, ब्रेक लो, आई एक्सरसाइज करो। Thank you.
गुड मॉर्निंग स्टूडेंट विद्यार्थियों, लास्ट तासिका में हमने पंपासर, कवि नरेश मेहता, इनकी कविता का हमने परिचय देखा कि इस प्रस्तुत कविता में यह खंड काव्य से ली गई है और यहाँ पर पंपा सरोवर के पास के मुनियों के आश्रम, बटुकजन, इनका क्रियाकलाप, पशु पक्षी, उनका प्रकृति सौंदर्य आदि का बड़ा मनोरम वर्णन कवि ने किया है। अब हम इस कविता को शुरुआत करते हैं। शाल और सागौन वनों को पार किया शबरी ने, सुन रखा था नाम कभी पंपासर का शबरी ने। तो विद्यार्थियों, फिर से एक बार देखिए। शाल और सागौन वनों को पार किया शबरी ने, सुन रखा था नाम कभी पंपासर का शबरी ने। तो विद्यार्थियों, कवि कहते हैं कि राम भक्त शबरी ने किसी के मुख से सुन रखा था कि पंपासर इस सरोवर के बारे में। शाल और सागौन, इसका अर्थ है एक प्रकार के ये वृक्ष है, पेड़ है, और पंपासर दक्षिण भारत में स्थित पंपा नामक सरोवर। तो पंपा नामक सरोवर को ही कवि पंपासर कहते हैं। तो इस पंपासर का नाम राम भक्त शबरी इन्होंने सुन रखा था और उसके लिए उसने ये जंगल, ये वृक्ष भी उसने पार किए थे। इसलिए कवि कहते हैं, शाल और सागौन वनों को पार किया शबरी ने, सुन रखा था नाम कभी पंपासर का शबरी ने। आगे देखिए, पंपासर में बड़े बड़े ऋषि मुनियों के है आश्रम, ज्ञान व्यान तप आराधन के तीर्थ रूप है आश्रम। तो वहाँ पे पंपासर में बड़े बड़े ऋषि मुनियों के आश्रम है। वे ऋषि मुनि सदा ज्ञान ध्यान में डूबे रहते हैं। तो यह वहाँ के जो ऋषि मुनि है, आश्रम में जो ऋषि मुनि रहते हैं, वो हमेशा ज्ञान ध्यान तप आराधन करने में, भक्ति करने में, हाँ, वहाँ पे रह, डूबे रहते थे। और इसलिए वह आश्रम कैसे है? तीर्थ स्वरूप। उनके आश्रम कैसे वह तीर्थ स्वरूप आश्रम बताए गए हैं। तो वह आश्रम तप और आराधन के तीर्थों के समान है। और शबरी उन ऋषि मुनियों के दर्शन करने के लिए शाल और सागौन वनों का को पार करके उस पंपा नामक सरोवर तक पहुंचती है। तो विद्यार्थियों, शबरी उन ऋषि मुनियों के उस तीर्थ के दर्शन के लिए यह पंपा नामक सरोवर भी पार करके वहाँ पहुंचती है।
जब शबरी वहां पहुंचती है तो क्या देखती है? प्रातःकाल हुआ ही था, सब स्नान ध्यान में रत थे, यज्ञ आदि के लिए बटुक जन लकड़ी बीन रहे थे। रत अर्थात डूबे हुए, बटुक जन छोटे छोटे बच्चे, बीनना इकट्ठा करना, बीनना इकट्ठा करना। तो विद्यार्थियों, जैसे शबरी पंपासर पहुंची तो उस समय सूर्योदय हुआ ही था, कोई ऋषि स्नान करने में व्यस्त था तो कोई स्नान के बाद ध्यान मग्न था। छोटे छोटे बच्चे यज्ञादि के लिए लकड़ियां एकत्र कर रहे थे। तो जब शबरी पहुंची, शाल और सागुन वनों को पार करके पंपासर पहुंची, ऋषि मुनियों के आश्रम के यहाँ पहुंची, तो उसने देखा कि वहां पर सब ऋषि मुनि स्नान करने में व्यस्त थे, कोई स्नान के बाद ध्यान मग्न था, तो छोटे छोटे बच्चे यज्ञादि के लिए लकड़ियां एकत्र कर रहे थे, इकट्ठा कर रहे थे, बीन रहे थे। बीनना इकट्ठा करना। तो विद्यार्थियों, इस प्रकार यहाँ तक हमने इन तीन पद्यांशों का अध्ययन किया। फिर से एक बार इन पद्यांशों को हम देखते हैं। शाल और सागौन वनों को पार किया शबरी ने, सुन रखा था नाम कभी पंपासर का शबरी ने। नेक्स्ट, पंपासर में बड़े बड़े ऋषि मुनियों के आश्रम, ज्ञान व्यान तप आराधन के तीर्थ रूप है आश्रम। प्रातःकाल हुआ ही था, सब स्नान ध्यान में रत थे, यज्ञ आदि के लिए बटुकजन लकड़ी बीन रहे थे। तो विद्यार्थियों, यहाँ पर हम यहाँ पर हम ब्रेक लेते हैं, रेस्ट लेते हैं। आप भी क्या कीजिए, आई एक्सरसाइज कीजिए, रेस्ट लीजिए। अगली तासिका को हम अगले पद्यांशों का अध्ययन करेंगे। Okay, thank you. Good morning student. विद्यार्थियों, लास्ट तासिका में हमने देखा कि शबरी जो राम भक्त है, उसने शाल और सागुन के वनों को पार करके वह आश्रम तक पहुंची और उसने देखा कि उस समय सूर्योदय हुआ ही था, कोई ऋषि स्नान करने में व्यस्त था, कोई स्नान के बाद ध्यान मग्न था और छोटे छोटे बच्चे यज्ञादि के लिए लकड़ियाँ बीन रहे थे, एकत्र कर रहे थे। तो अब इस तासिका में हम उसके आगे के पद्यांशों का अध्ययन करेंगे। ओके, कोई क्यारी छाट रहा था, सिंच रहा जल कोई, दुही जा चुकी थी गाय सब, रंभा रही थी कोई। फिर से एक बार देखिए, कोई क्यारी छाट रहा था, सिंच रहा जल कोई, दुही जा चुकी थी गाय सब, रंभा रही थी कोई। अर्थात क्यारी अर्थात खेतों में छोटी छोटी मेंढों से घिरे हुए स्थान जिनमें फसल उगाई जाती है या पौधे लगाए जाते हैं, तो वह स्थान ऐसा।
तो उसे हम क्यारी कहते हैं। सिंचना अर्थात जल का छिड़काव करना, सिंचना अर्थात जल का छिड़काव करना। रंभाना अर्थात गाय का आवाज, जब गाय जोर जोर से चिल्लाती ना उसे रंभाना कहते हैं। तो क्यारी अर्थात खेतों में छोटी छोटी मेंदो, मेंढो, यहाँ पर मेंदो शब्द का अर्थ मेंढो है, द की जगह के ड है। छोटी खेतों में छोटी छोटी मेंढों से घिरे हुए स्थान जिनमें फसल उगाई जाती है या पौधे लगाए जाते हैं, छोटी छोटी ऐसी गोलाकार वर्तुलाकार भी होती है इस प्रकार। तो विद्यार्थियों, कवि कहते हैं कोई ऋषि पुत्र क्यारियों की खुदाई कर रहा था तो कोई जल सींच रहा था, जल का छिड़काव कर रहा था और सभी गायों का दूध दुहा जा चुका था, मतलब गाय को दुहाने का भी काम हो रहा था, हो गया था, गाय रंभा रही थी। अब हम आगे का पद्यांश देखते हैं। गीले आंगन में हरिणों के खुर उभरे पड़ते थे, बैठ आम की डाली पर तोते चीखे पड़ते थे। अब विद्यार्थियों, कोई कोई गाय रंभा रही थी, आश्रम का विस्तृत आंगन गीला हो रहा था। तो जो आश्रम के आगे जो आंगन था वो गीला हुआ था और वहाँ पालतू हिरन, जो वहाँ पे हिरन पाले थे, वो पालतू हिरन चौकड़ी भरते फिर रहे थे, आजू बाजू में फिर घूम रहे थे, जिसके कारण आंगन की गीली भूमि पर उनके खुरे, खुरे मतलब पैरों के निशान, खुरों के चिन्ह निशान उभरे हुए थे। आम के वृक्षों की डालियों पर, वहां पर जो आम के वृक्ष थे उसकी डालियों पर तोते चीख पड़ते थे। बैठे बैठे तोते क्या कर रहे थे, जोर जोर से बोल रहे थे। जल कलशी ले ऋषि कन्याएं पोखर आती जाती, भीगी एक वसन में वे सब धुले चरण घर चलती। एक बार फिर से सुनिए। जल कलशी ले ऋषि कन्याएं पोखर आती जाती, भीगी एक वसन में वे सब धुले चरण घर चलती। तो वहां पर जैसे तोते जोर जोर से बोल रहे थे, उसी समय ऋषियों की पुत्रियां छोटी छोटी जल की कलशियां लेकर पोखर पा जा रही थी। पोखर अर्थात छोटा तालाब की इधर जा रही थी। हाँ, वे स्नान करके कलशों में वे जल भरकर भीगी साड़ी में ही घर को लौट रही थी। तो इस प्रकार विद्यार्थियों, यहाँ पर हमने इन पद्यांशों का अध्ययन किया। ओके, एक बार फिर से देखिए। कोई क्यारी छाट रहा था, सिंच रहा जल कोई, दुही जा चुकी थी गाय सब, रंबा रही थी कोई। आगे देखिए।
गीले आंगन में हरिणों के खुर उभरे पड़ते थे, बैठ आम की डाली पर तोते चीख पड़ते थे। जल कलशी ले ऋषि कन्याएं पोखर आती जाती, भीगी एक वसन में वे सब धुले चरण घर चलती। तो विद्यार्थियों, अब यहाँ पर हम रुकते हैं, ब्रेक लेते हैं, रेस्ट करते हैं। आप भी आई एक्सरसाइज कीजिए, इस वीडियो को फिर से देखिए जब तक आपको समझ में आ जाए ठीक तरह से। Okay, thank you. Good morning student. विद्यार्थियों, लास्ट तासिका में हमने देखा कि जल कलशी ले ऋषि कन्याएं पोखर आती जाती। पोखर अर्थात छोटा तालाब, वहाँ पे वह पानी भरने के लिए जल कलशी लेकर, छोटी मटकी लेकर आती और फिर पानी लेकर स्नान करके उसी भीगी वस्त्रों में, उन्हीं भीगी वस्त्रों में वह फिर से आश्रम चली जाती, अपने घर चली जाती। तो इसके आगे के जो पद्यांश है उन पद्यांशों का भी हम अध्ययन करेंगे। ओके। यज्ञ वेदिया सुलग चुकी थी, वेद पाठ था जारी, कितनी दिव्य और भव्य थी शांति यहाँ की सारी। तो विद्यार्थियों, कवि कहते हैं कि वहाँ पर यज्ञ वेदिया सुलग चुकी, चुकी थी, यज्ञ को शुरुआत हो गई थी। तो वहाँ पर शुरुआत होने के बाद ऋषि मुनि आश्रम में वेद पाठ कर रहे थे। यज्ञ के लिए वेदियाँ प्रज्वलित कर दी गई थी। इस तरह से आगे देखिए, थी विशाल कितनी हरितिमा शोभित थी पगमाटे, था विराट वटवृक्ष खड़ा फैलाए वृद्ध जटाए। तो वहां पर जो हरितिमा अर्थात हरियाली, हरियाली फैली हुई थी सभी जगह पर, और पगवाटे यानी पगडंडिया, वहां पर पगडंडिया भी थी। विराट वृक्ष खड़े हुए थे अपनी जिस तरह से जटा फैलाए। तो इसलिए कवि कहते हैं कि ऋषि मुनि आश्रम में वेद पाठ कर रहे थे, यज्ञ के लिए वेदियां प्रज्वलित कर दी गई थी। आश्रम में चारों ओर दैवी शांति छाई हुई थी, चारों ओर हरियाली का साम्राज्य प्राप्त था, पगडंडिया शोभा से युक्त थी। और वही एक विशाल वटवृक्ष, वटवृक्ष खड़ा जिसकी बहुसंख्य जटाएं सब तरफ फैली हुई थी। दूर किसी एकांत विजन में मुग्ध मयूरी तन्मय, देख रही अपने प्रिय का रास नृत्य जो रसमय। एक बार फिर से सुनिए। दूर किसी एकांत विजन में मुग्ध मयूरी तन्मय, देख रही अपने प्रिय का रास नृत्य जो रसमय। विजन अर्थात जनहीन, जहां पर कोई नहीं हो, ऐसी जगह, किसी एकांत विजन में, ऐसी जगह पे जिसे जहां पर कोई नहीं है। मुग्ध मयूरी, मुग्ध अर्थात मोहित, मयूरी अर्थात मोरनी, तन्मय अर्थात डूबी हुई और रास अर्थात ध्वनिपूर्ण। तो उसी आश्रम में ही कहीं दूर एकांत में मयूर सुंदर नृत्य कर रहा था और उसकी केका वातावरण में, एकांत वातावरण में गुंजायमान कर रही थी। मयूरी बड़े प्रेम के साथ अपने उस मयूर का, उस प्रिय का नृत्य को देखने में मुग्ध हो गई थी, डूब गई थी, तन्मय हो गई थी। हर सिंगार चंपा कनेर कदली केला थे फूले, कमलों पर टूटे पड़ते थे भ्रमर सभी रस भूले। तो विद्यार्थियों, आश्रम में हर सिंगार, चंपा, कनेर और केले के कदली अर्थात केले के वृक्षों पर फूल आए हुए थे। दूसरी ओर सरोवर में खिले कमलों पर रस प्राप्त करने के लिए भ्रमर मतवाले होकर मंडरा रहे थे। कमलों पर टूटे पड़ते थे भ्रमर, सभी रस भूले। तो यह भ्रमर उस कमलों पर टूट पड़ते थे। ओके, तो इस तरह विद्यार्थियों, यहाँ पर हमने इस कविता का अध्ययन किया है। इन पद्यांशों को फिर एक बार हम पढ़ते हैं, ध्यान दीजिए। यज्ञ वेदिया सुलग चुकी थी, वेद पाठ था जारी, कितनी दिव्य और भव्य थी शांति यहाँ की सारी। थी विशाल कितनी हरितिमा, शोभित थी पगवाटे, था विराट वट वृक्ष खड़ा, फैलाए वृद्ध जटाए। दूर किसी एकांत विजन में मुग्ध मयूरी तन्मय, देख रही अपने प्रिय का रास नृत्य जो रसमय। हर सिंगार चंपा कनेर कदली केला ते फूले, कमलों पर टूटे पड़ते थे भ्रमर सभी रस भूले। तो इस तरह विद्यार्थियों कवि कहते हैं अंतिम पद्यांशों में कि ऋषि मुनियों आश्रम में वेद पाठ कर रहे थे, यज्ञ के लिए वेदियां प्रज्वलित कर दी गई थी। आश्रम में चारों ओर देवी शांति छाई हुई थी, चारों ओर हरियाली का साम्राज्य व्याप्त था, पगडंडिया शोभा से युक्त थी। वही एक विशाल वट वृक्ष खड़ा था जिसकी बहुसंख्यक जटाएं सभी तरफ फैली हुई थी। आश्रम में ही कहीं दूर एकांत में मयूर सुंदर नृत्य कर रहा था। उसकी उस नृत्य को देखने के लिए वातावरण को गुंजायमान वह कर रही थी। मयूर बड़े प्रेम के साथ अपने उस प्रिय के नृत्य को देखने में तन्मय थी। आश्रम में हर सिंगार, चंपा, कनेर और केले के वृक्षों पर फूल आए थे। दूसरी ओर सरोवर में खिले कमलों पर रस प्राप्त करने के लिए भ्रमर मतवाले होकर क्या कर रहे थे, मंडरा रहे थे। तो यहाँ तक हमने इस पद्यांश को देखा। यहाँ पर हम रेस्ट लेते हैं, ब्रेक लेते हैं। आप भी आई एक्सरसाइज कीजिए। अगली तासिका को हम तासिका को हम नए पाठ का अध्ययन करेंगे। Okay, thank you.